हाई दोस्तों गोडिवनिक सुप संधिया आप शवी का श्रागत है आपके अपने चैनल MST वेजुकेशन में हमने कल दस के वास्तिक संख्या पढ़े थे उसके मुल्ख कंसेप्टों को समझे थे और आज हमें आगे पढ़ना है हम क्या पढ़े थे उसमें उसके मुल्ख कंसेप्ट गया थे संख्या के बारें पढ़े थे संख्या हमारी दोपरकार की होती है वास्तिक संख्या और कातुरिक संख्या हमने वास्तिक संख्या को दो भागों में बटा था परिमे और अपरिमे परिमे को दो भागों में बटा गया था प्राकृतिक संख्या और प्राकृतिक संख्या को अपुना चार भागों में बटा गया था सम संख्या विसम संख्या भाय संख्या और अभाय संख्या और इसको यह concept को समझ सकते हैं, तो चलिए आज आगे हम इस class को बढ़ाते हैं, तो इस class में हमें सबसे पहले पढ़ना है, Euclid की भी भाजन प्रेमेरिका, यह क्या होती है, इसको हम समझते हैं, दो धनात्मों पुडान A और B दिये रहने पर, ऐसी और दिवतिय पुड़ संख्या Q और R पिदमान होकी, A बराबर BQ प्लस R, जहां R is greater than equal 0, less than B, होता है, यह क्या होता है, इसको समझ लेते हैं, यहां एक विभाजन का नियाम है, जो होता है, इसमें हम B से A में भाज देते हैं, तो भाज देते हैं, तो Q आ जाता है, तो इसे लिख सकते हैं BQ, जहां इसमें इनिमाइडर R आता है, अब यह R यही लिखा गया है, जो R है वही आ रहा है, तो लिखा गया है, कि R is greater than, equal 0 and less than B, आनि जो R है भेलू होंगे, वह यहां तो 0 होगा, नहीं तो 0 से बड़ा होगा, लेकिन B से हमेशा छोटा रहता है, तो इसमें हम देखते हैं, आवे बढ़ाते हैं, तो इसी को हम लिखा गया है, जो हमारा होता है, बोलते हैं भाजे, भाजी बराबर, भाजक, जो होता है, भाजी बराबर, भाजक, गोए, भालफल, प्लस, सेज़फल, तो हम कर सकते हैं, जहां जो लिखा गया है, कि हमारे एउकलीड विभाजन जो प्रिमेईका है, उसमें लिखा गया है, ए बराबर, BQ प्लस R, तो हम जान लेगते हैं करम से इसमें R, A, B, Q क्या है, तो इसमें हमने देखा, कि A में B से भाज दिया तो भाज गया क्यों भाज रिमाइंडर हमारा आ रहा है तो इसके एकोर्डिंग देख लेंगे तो इसमें जो A है वह आपका भाज कहलाएगा B भाजब होगा और Q भाजब होगा और R आपका सेस्पन होगा और इसी को हम करते हैं Euclid की विभाजन प्रेमेरिका तो हमने इसको समझा और देखा और इस प्रेमेरिका की कैसे हम परयोग करते हैं आगे हम अभी जानेगे उसकी बाद जो अगला पॉइंट होता है वो होता है Euclid विभाजन ये लोरिधम ये काफी इंपोर्टेंट है यहां से प्रेश्ण पुछा जा रहा है दो वर्षों से और इस साल वीज प्रेश्ण पुछेगा ये पुछेगा तो ये आखिर Euclid विभाजन अल्गोरिथम है क्या विभाजन अल्गोरिथम क्या है तो हम उन्य पताया की Euclid विभाजन अल्गोरिथम एक दो दिए गए धन्त-फुडां को का महत्म समाव प्रवाजन तक व्याद करने का तरीका है तरीका क्या है इसको हम आगे देखेंगे तब तक इसको नोट करिए नोट करिए इसकी साथ ले दिजें तो देखते हैं माउसा घ्याद करदे की रिजी क्या होती है ये उकलीड और विवानाजन अल्गोरिक्तम से तो हम इसको पास स्टेपों में रिवाइड किया गया है एक एक स्टेप को हम करम सब समयते हैं और ध्यास देखते हैं और यहां से परिछा में दम एक या दो नंबर तो आना ही आना है तो आप लोग ध्यान से देखेंगे तो पहला स्टेप क्या है हमने पहले ही बताया था कि इसमें दो धनात्मक पुडांक का ही मौसा निकाला जो सकता है तो इसमें पहला स्टेप में ध्या गया है माना दो धनात्मक पु करेंगे तथा छोटे वारे को भी से पहले श्रिप में है कि सबसे पहले मांग ले जाएगा कि ए और बी दो धनात्मा पुडांक है जिसमें ए बड़ा है और बी छोटा धनात्मा पुडांक है उसके बाद दुसरे श्रिप में कि ए को बी से भाग देते हैं और प्राफ सेशफल भागफल और शेशफल को क्रम सह आर तथा क्यों से परधर्शिप लगते हैं इसरे श्रिप में जब हम भाग देंगे तो भाग में अगर हमारा सेशफल जीरो अथा यहां देखेंगे कि हमने कहा कि दो प्लांग मना जाएगा ए और बी तो ए को बड़ा मना जाएगा और बी को छोटा तो दुसरे श्रिप ने रिखा गया है कि ए को बी से भाग देते हैं तो ए से बी भाग देते हैं तो लिखा गया प्राप्त भाग पर भाग पर आणि B से भाग देने पर Q भाग जाता है यह हो जाएगा BQ अगर BQ यह कटके आणि R is equal to 0 आगया आणि रिमाइंडर हमारा 0 आगया तो 0 आगया इसमें जो B होगा आणि भाजक होगा उसी को हम ACF कहेंगे यदि पहले स्टेप में R हमारा 0 नहीं होगा जैसे कि तिसरे स्टेप में दशाया गया है कि यदि R बराबर 0 तो ACF B होगा अगर R बराबर 0 आगया तो यहीं से हम वो सकते हैं कि ACF B होगा यदि R डल नाट इसकल टू 0 यदि यहां जो 0 आया है रिमाइंडर वह 0 ना आगर कि कुछ भी आ जाये तब यूग्लेट प्रेमे का का परियों करते हैं और भागफल B और सेस्फल R के लिए करते हैं अब जो काम हमने यहां A और B के लिए किया था वही गाम अब B और R के लिए किया जाएगा तब जब किया जाएगा तब अब यहां B को अब यहां हमने A को B से भाग दिया था जब reminder जिरू नहीं होगा तो हम B और R के लिए Euclid algorithm का प्रयोग करेंगे तो अब हम जब जिरू नहीं होगा reminder तो B को R से भाग करेंगे और करने के परच्चा जो भागफर और शेश्वर आएगा उसे हम करम सब Q1 और R1 से परदर्शित करते हैं यदि अब हम देखेंगे जाज करेंगे कि यदि R1 बराबर 0 आगेदा तो जो हमारा Q1 होगा आनि हम पुना भाग देंगे भाग देंगे और R से B में तो भाग देंगे यहाँ जाएगा आपका Q1 और यह जब जाएगा तो हो जाएगा आपका R Q1 और यहाँ जो आपका सेस बचेगा वो हो जाएगा R1 तो इस समय जो हमारा Zero आजाएगा अर्थात जब भी Reminder हमारा Zero होगा तो उसका भाजक ही मौशका आएगा अगर यहाँ भी Zero नहीं होता है यह परिकिरिया जारी रहेगी यह परिकिरिया तब तक जारी रहती है जब तक यहापका Reminder Zero ना आ जाएगा तो इसे हम एक mêmes example लेकर करकर समयते हैं तब तक उसको आप इसकी इसकीं Sumitar कर लिजिए तरहको पूदाहन कर लिजिए नोट होते हैं though check our application क्या है चाम प송दांने कि हम्मारा पुछ सकता है जैसे हम यहां अफ़रे पुरान करके आप से पुरश्ब पूछ सकता है तो इसको इस step के according देखते हैं कि इसका ACF कैसे ग्याद देख सकता है तो प्रश्ण है 18270 का मौसव ग्याद के दिए तो हमें मौसव ग्याद करने के बहुत तरीके हैं लेकिन उन तरीकों का परियोग नहीं करना है हमें सिर्फ Eoclid Vivalent Algorithm का ही परियोग करना है तो हमने इसमें step 1 में दिया गया है कि माना दो धनात्मा पुडांक A और B तो जो A और B धनात्मा पुडांक है वहीं आपका 181 और 277 होगा इसमें दिया गया है बड़े धन पुडांक को A आनि जो बड़ा धन पुडांक है उसको हम माल लेंगे यहां देखिए गए यहां माल लेंगे A बराबर आपका 200, 37 और छोटे यहां दिया गया है तथा छोटे धन पुडांक को B लेते हैं तो छोटे वाले को ले लेंगे B आनि B हमारा हो जाएगा 81 तो यह पहला step है दूसरे step में दिया गया है कि A को B से भाग देते हैं आनि A मने 237 को 81 से भाग देगे तो देखिए यहां जब भाग देगे हम भाग देगे तो इसको लिखा जाएगा Antigone 237 जब भाग देजाएगा तो 2 बाज जाएगा 2 बाज जाएगा तो यह हो जाएगा 2 एका में 2, 2, 8, 16 आनि 162 नटाएंगे यहां हो जाएगा पांच और यहां 13 में से 6 तो हो जाएगा 7 अब दिखिए यहां हमारा जो है रिमाइंडर 0 इसको जब हम एक ग्लीट भाजन प्रेवेका देखे थे तो यहां दिखेगा हम ने बताया था कि यहां B से A में जब भाग देंगे तो Q बार ज जाएगा तो इससे लिखाते हैं B क्यू रिमाइंडर भजता है आज तो इस प्रश्न को जब हल करेंगे रिखने के सरूसन सरूसन यहां लिखा जाएगा यूक्लीड यूक्लीड दिभाजन दिभाजन algorithm दिभाजन प्रिमेइगा जिते हैं का से आप जानते हैं कि यूक्लीड दिभाजन प्रिमेइगा क्या होती है तो होती है A बराबर B Q प्रस A इसी से हम हल करते हैं तो आगे हम देखेंगे कैसे हल करेंगे तो इसी को इस रूप में लिखेंगे तो जो हमारा A होता है वो भाजी होता है B हमारा भाज़क होता है Q भाज़क होता है और R सेशफल होता है इसी रूप में लिखेंगे तो A बराबर हमारा हो जाएगा 277 बराबर B हमारा है B है 81 और भाजक हमारा है 2, plus, सेशफ़ल हमारा है 75, जो जहां नहीं सकते हैं, आर डल नाट इसकल टू जीरो, जब आर जीरो नहीं है, हमने बताया था, इस टेप 3 में, कि जब आर जीरो हो जाएगा, तो बी आपका मौसव कहला आएगा, तो बी मौसव कहला लाएं इतना आट जीरो तो है नहीं, तो यह प्रोसेस फिर आउगे बह जाएगा, तो यहां दिया गया है, कि अब दी को आज से हल रहेते हैं, आनि भी को आज से हल बहेते हैं, आनि भी हमारा एक आसी है, और 81 आरा 75 है यहां भाग देंगे तो भाग जाएगा हमारा एक बार जब एक बार जाएगा तो हो जाएगा यहां 75 तो घटाएगे 11 से 5 घटाएगे 6 होगा यहां भी देख रहे हैं कि रिमाइंडर 0 नहीं हुआ पुना इसी स्टेप को आगे बढ़ाएगे तो जो यहां है आपका एक वो हो जाएगा 81 यह हो जाएगा 81 और जब हमने भाग दिया है और हमारा जो भाजक है वो है 75 तो यहां लिखने के 75 और जो भाग फर हमारा है वो है एक और सेस्पर है 6 यहां भी देख रहे हैं कि आर्ट यहां भी आप 0 नहीं है तो अब पुना जो आया है अब इसका जो है इसमें पुना भाग पचाप्ता में जाएगे 6 से तो एक बाज आएगा जाएगा आपका 5 तो दो बाज आएगा 6 तो अब यहां घटाएगे तो हम देख रहे हैं एक जो है जी रूसरू नहीं होना है तो पुना अब-पचाएगा आपका यह हों हो गारी जो इस आपका जो वहां यहां मुझा तो हो जाएगा यह कट दिया और यहां दिमाइटर आपका जीरो आ रहा है तो यहां पुना लिखेंगे वहीं जो सेम चीज यहां हो जाएगा आपका तो यह हो जाएगा च्छो बरावार तीन गुड़े दो प्लस जीरो यहां आट इसकल तो जीरो जब भी हमने बताया था कि अपर क्रिया तब तक होगी जब तक कि आट जीरो ना हो जाएगा यहां देख रहे हैं कि इस स्टेप में हमारा जो रिमाइंडर है वो जीरो आ जा रहा है अताहा रिख सकते हैं अताहा एट सी आफ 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 एक्टी वन तो हंड्रेट थर्टी थी इसकल टू थ्री यहीं हमारा आशर होगा देखिए हमने यह कितना आसान है इतना ही करेंगे तो परिच्छा में हमें आसानी से एक या दो नंबर प्राप कर सकते हैं तो हमने आज पढ़ा कि इयॉकलीड विवाजन प्रेवे क्या है इयॉकलीड एल्गोरिथम क्या है तो हमने बताया कि विवाजन एल्गोजोरी थम है वह एक ACF ग्याद करने के विधी है वो विधी क्या है तो हमने यहां लिखा यह विधी कई स्टेपों में संपादित होती है इस स्टेप के एकॉइडिन हमने एक कोस्ण समझाया और उसका आंसर आया 3 हमने देखा और हमें उम पहले प्रशनावली को हर कर सकते हैं तो आप अपने जो भी आपके पास भूख हो वह आप पहला प्रशनावली निकालिए उसमें जो भी कोशन दिये हैं इस बीदी से ACF ग्याद करिए नहीं आये तो आप कमेंट बाक्स में कमेंट केजिए और आप इस वीडियो को अच्छ समय जाएगा आप एक बाद ना आये समझ में दोबारा देखिए और इसे अधिक से अधिक सेर करिए कमेंट करिए और दुसरे बच्चों कोई बताइए कि नहीं अब MST Education क्लास चाहरा है और दिन प्रतिदिन आपको step जो भी होगा आपको क्लासे दिये जाएंगे और जैसे ह यह वीडियो यह आपका chapter समाथ होगा आपको PDF के माध्यम से नोट्स इसका distribute करा दिया जाएगा तो आप अपने तरह से एक नोट्स बनाते रहे हैं अन्याथा यह MST Education आपको PDF के माध्यम से नोट्स उपलत कराता रहेगा तो आप अपने दोस्तों से रिष्तदारों से बोलि इस वीडियो को देखिए घर बैठे आप इस क्लास का आनंद लिजिए और हमें उम्मीद है कि आपको काफी मजा आया होगा तो आप इसको देखिए और अधिक साधिक सेयर करिए और कमेंट करिए धन्यवर्ण